Hi everyone, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं कुछ ऐसा चीज़ बताने वाली हूँ आप सबको जो आपको बहुत हद तक चेंज कर देगा। एक्चुअली हम बहुत बिजी होते हैं लाइफ में, बहुत सारे लोग के पास तो टाइम ही नहीं होते खुद के लिए, तो इसीलिए भागते दौड़ते ज़िंदगी में अपने लिए टाइम ही नहीं निकाल पाते। एंड that's why आपके जो स्किन है वो डल हो जाते हैं, स्किन के जो मतलब जो जान है वो चला जाता है। एंड स्किन के अगर जान ना हो ना तो फिर आप जितना भी फाउंडेशन लगा लो, मेकअप कर लो, स्किन फ्लॉलेस नहीं दिखेगा, फाउंडेशन मेकअप फ्लॉलेस नहीं दिखेगा। सो, पहले स्किन को अच्छे से प्रेप करनी है, स्किन को अच्छा रखना है, खूबसूरत रखनी है, स्किन अच्छे से ब्रीथ करे ये देखना चाहिए, then आप फाउंडेशन लगाओ। आज के वीडियो में मैं एक ऐसी चीज़ के बारे में बताऊंगी, आप जितना भी बिजी हो ना क्यों, वो चीज़ just five to ten minutes लगेगा आपको एवरीडे बेसिस में, तो आपके जो स्किन है वो फ्लॉलेस हो जाएगा, healthy बनेगा, soft plump बनेगा, कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगा फिर। तो चलो देखते हैं वो चीज़ है क्या। वो चीज़ है एलोवेरा। <laughs> नाम तो सुना ही होगा, मैंने बहुत सारे वीडियो में ऑलरेडी कह चुकी हूँ। एलोवेरा मान लो मतलब घृत कुमारी मान लो, सब कुछ आता है उसे, मतलब हमारे सर से लेके टो तक, पैर की पैर तक, सारे में उसका फंक्शन है। आप उसको पी लो तो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत अच्छा होगा, फंक्शन बहुत अच्छे से करेगा। आप हेयर्स पे लगा लो, हेयर सिल्की स्मूथ शाइनी हो जाएगा, हेयर फॉल रुक जाएगा। मतलब और क्या कहूँगी, हेयर के लिए बहुत कुछ बता चुकी हूँ ऑलरेडी एलोवेरा के बारे में, आप चेक कर सकते हो प्रीवियस वीडियोस जो मेरे चैनल में अपलोडेड है। ये वीडियो में मैं ओनली स्किन के बारे में बताऊंगी एलोवेरा। तो एलोवेरा में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ है, इसीलिए क्या करते हैं, हमारे अगर ऊन से घाव है तो उसको जल्दी जल्दी क्योर करने में वो हेल्प करता है। एलोवेरा में अट्ठानवे परसेंट वाटर है, सो that's why ये हमारे स्किन को हाइड्रेट रखते हैं, सूद बनाते हैं एंड मॉइस्चर प्रोवाइड करते हैं। एलोवेरा में सैलिसिलिक एसिड होते हैं, that's why हमारे जो पोर्स यहाँ पे है वो क्लॉग हो जाते हैं, उसको अनक्लॉग करते हैं। एंड अनक्लॉग अगर हो गया पोर्स तो ब्लैक हेड वाइट हेड्स कहाँ, कोई झंझाट ही नहीं। साथ में एक्ने प्रॉब्लम वो भी दूर हो जाएगा अगर एवरी डे बेसिस में आप एलोवेरा के लगा एलोवेरा को लगाते हो, ना ब्लैक हेड्स ना वाइट हेड्स ना ही एक्ने। एंड हमारे स्किन पे बहुत सारे स्पॉट हो जाते हैं, उसको भी फेड आउट करने में एलोवेरा हेल्प करते हैं। बट बट यहाँ पे एक चीज़ आपको बताना चाहूँगी, अगर आपके स्किन जो है मैच्योर हो चुका है, that means अगर आपके एज थर्टीज़ के ऊपर हो रखा है, तो ये प्रोसेस थोड़ा धीमे चलेगा। तो आप ऐसे नहीं कर सकते हो कि टू थ्री डेज़ में आपको रिजल्ट दिखेगा, नहीं दिखेगा। आपको वन वीक लग सकते हैं, टू वीक लग सकते हैं, इवन अ मंथ भी लग सकती है अगर आपके स्किन मैच्योर है तो। क्योंकि मैच्योर स्किन में ना एक प्रॉब्लम नहीं होता है, हज़ारों प्रॉब्लम होते हैं, हम हमें दिखते नहीं है। एक प्रॉब्लम दिखते हैं बट उसके अंदर कितने सारे प्रॉब्लम छुपा होता है हमें पता ही नहीं होता है। तो मैच्योर स्किन वाले लोगों को थोड़ा प्रॉब्लम होगा, थोड़ा दिक्कत होगा, बट रिजल्ट तो पक्का मिलेगा, ये इसका गारंटी मैं देती हूँ। रिजल्ट मिलेगा बट थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि ये नेचुरल चीज़ है, home remedy है, तो टाइम तो लगेगा। अगर आप मान लो मेडिसिन ले रहे हो, डॉक्टर के पास गए एंड मेडिसिन आपको प्रोवाइड किया, तो क्या एक दिन के मेडिसिन देते हैं? नहीं ना, कितने दिन के देते हैं? वन वीक देते हैं, कभी कभी two weeks, even a month भी देते हैं। तो एक मेडिसिन अगर एक मंथ आपके ले रही है तो ये तो होम रेमेडीज़ है, नेचुरल चीज़ है, ये तो अब टाइम लेगा ही। तो इसीलिए होम रेमेडीज़ को आपको मतलब मतलब पेशेंस रखनी है एंड फेथ रखनी है, मन में विश्वास रखनी है कि हाँ ये मुझे रिजल्ट देगा तो ही आपको रिजल्ट मिलेगा। एंड कंटिन्यूअस रखनी है इसको। आज लगा लिया, then हफ्ते एक हफ्ते बाद लगा लिया, then एक मंथ बाद याद आया कि अरे मैं तो लगाना भूल ही गई, फिर से लगा लिया, कोई फ़ायदा नहीं। तो लगाओ ना लगाओ कोई डिफरेंस नहीं है। लगानी है तो एवरी डे बेसिस में आपको लगानी है। इतना टाइम मेरे पास तो है नहीं, रुकिए, इतना टाइम आपको नहीं देना पड़ेगा। Only five to ten minutes आप दे दीजिए खुद के लिए तो ही काफ़ी है। एलोवेरा में एंटीऑक्सीडेंट है, so that's why sun damage को ये क्योर करता है, हमारे स्किन के हालत जो ख़राब हो रखा है उसको क्योर करते हैं, साथ में हमारी जो एजिंग प्रोसेस है उसको स्लो डाउन कर देता है। सो एलोवेरा तो लगाना ही है पक्का ना, तो आज ही से स्टार्ट कर दीजिए एलोवेरा को लगाना अपनी स्किन पे। तो एलोवेरा को लगानी कैसे, बहुत सारे तरीका है एलोवेरा को लगाने। डिफरेंट काइंड ऑफ पैक में आप एलोवेरा को मिक्स करके आप लगा सकते हो, उतना कुछ नहीं करना पड़ेगा आपको। सिर्फ एलोवेरा को आप ओनली एलोवेरा जेल को ही आपको लगाना पड़ेगा। तो कैसे, आपको मैं दो तरीका बताऊंगी, तो इनमें से कोई एक तरीका आप फॉलो कर सकते हो। पहला जो तरीका जो मैं प्रेफर करती हूँ करने के लिए, मैं दोनों ही करती हूँ बट जो सबसे प्रेफर करती हूँ वो है एक लीफ मैं घर पे रख देती हूँ, रूम पे रख देती हूँ अपने। करती क्या हूँ, एवरी डे उसको छोटे से पीस में कट कर लेती हूँ। यहाँ पे मैं दिखा दूँगी वीडियो में, तो छोटे पीस में कट कर लेती हूँ। Then उसके साइड में जो कट करना है कट कर, करके ऊपर का जो छिलका है वो भी हटा देती हूँ। Then जो पल्प है वो मुझे चाहिए फॉर मसाज। अब अगर स्पून से उठा लिया या फिर नाइफ से कट लिया तो नहीं होगा ठीक से। आपको जो छोटे ब्रिसल्स वाले जो कंघी होते हैं उस वो चाहिए, उसके वजह से ऐसे ग्रेट कर सकते हो उसको।
ग्रेट करने में क्या होगा, एक स्लाइम जैसे पल्प निकल के आ जाएगा एलोवेरा का, एंड उसको इजीली आप अपने फेस पे लगा सकते हो, मसाज कर सकते हो, आ, लगा के छोड़ भी सकते हो। तो मैं ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड करी थी how to massage your skin with aloe vera, वो वीडियो ज़रूर चेक करना, वो बहुत ही हेल्पफुल है आपके स्किन के लिए। तो मैं यही करती हूँ, रोज़ ऐसे ग्रेट करके स्लाइम जैसे बना के उसको फेस में लगा के छोड़ देती हूँ। एवरीडे मसाज नहीं कर पाती हूँ, आज मान लो मसाज कर लिया, कल छोड़ दिए, the next day फिर से मसाज कर लिया, ऐसे करके मसाज करती हूँ। Then लगा के उसको छोड़ देती हूँ, जो काम मुझे होता है मैं वही काम कर लेती हूँ। Then जब तक ये सूख जाते हैं, फाइव टू टेन मिनट्स लगते हैं सूखने में, तो फिर भी मैं थोड़ी देर के लिए रखती हूँ, that means ten to fifteen minutes उसको छोड़ देती हूँ स्किन पे। Then just normal water से अपने फेस को वॉश कर लेती हूँ। That's it, बहुत ही सिंपल है। पर आपके पास तो इतना टाइम नहीं है, उसको रोज़ रोज़ उसको काटो, उसके अंदर से स्लाइम निकालो, स्लाइम इन the sense उसके पल्प निकालो, ऐसा टाइम नहीं है, तो नो वरी, जस्ट लीफ लाओ एक, उसको कट कर लो, ऊपर का छिलका हटाओ एंड जो पल्प है वो स्पून से या फिर नाइफ से जो भी मन में आए वो करो, उसको निकालो, मिक्सी में डालो, ग्राइंडर से ग्राइंड करो, then एक लिक्विड फॉर्म आ जाएगा। उस लिक्विड को आपको आइस ट्रे में डाल देना है। डाल दिया, then आ जाएगा आइस क्यूब। एवरीडे एक एक करके आइस क्यूब निकालो, उसको पूरे फेस में लगा लो, लगा के जो आपके काम है वो कर लो, जब तक ना सूख जाए तब तक। जब सूख गया उसको नॉर्मल पानी से धो डालो, बस हो गया। इतना तो कर ही सकते हो, कर सकते हो ना, कीजिए, क्योंकि ये आपको एक healthy स्किन प्रोवाइड करेगा। हम रोज़ खाना खाते हैं तो स्किन को भी खाना चाहिए, तो अच्छा खाओ, डाइट चेंज करो, साथ में ऊपर भी कुछ लगाओ, जैसे कि एलोवेरा लगाओ। ये एक नॉर्मल सिंपल सा चीज़ है, ओनली ये कर लो, बस प्रॉब्लम सॉल्व। बहुत सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको मिल जाएगा इस एलोवेरा से। एक दिन में रिजल्ट नहीं बनेगा and please don't blame me कि आ, मुझे रिजल्ट नहीं मिला। कोशिश कीजिए at least one to two week इसको एवरीडे बेसिस में इस्तेमाल करना, देखना एक वीक के बाद ही आपको रिजल्ट आ जाएगा अपने सामने। जब आ जाएगा रिजल्ट मुझे याद ज़रूर कर लेना एंड फिर से ये वीडियो में आना एंड नीचे कमेंट करके लिख डालना कि सच में ये आपके लिए फ़ायदेमंद हुआ कि नहीं। मैं और एक चीज़ करती हूँ, जब ये जो पल्प निकलती हूँ जब मैं उसके अंदर मैं टू ड्रॉप इधर essential oil otherwise lavender essential oil, दोनों में से कोई एक की दो बूंद मैं इसमें डाल देती हूँ, then अच्छे से फेंट लेती हूँ, then उसको अच्छे से मैं स्किन में लगा के छोड़ देती हूँ। अगर आपके पास एसेंशियल ऑयल है तो दो बूंद डाल दो, अगर नहीं है तो उसको स्किप कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि एलोवेरा एक ऐसी पोटेंट इंग्रेडिएंट है, इसके लिए और कुछ चीज़ आपको ज़रूरत नहीं है। अगर है तो डाल दो, बस। And you will get a soft plump healthy skin. आपको स्किन टच करने में ही मज़ा आ जाएगा। Every day aloe vera must, साथ में आप पानी अच्छे से पी लेना एंड जो खाना खा रहे हो वो डाइट में थोड़ा ध्यान देना, ठीक है ना। बस यही था आज के वीडियो। ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना एंड रिजल्ट अगर मिला तो पक्का इस वीडियो में आके नीचे कमेंट करना ही पड़ेगा, ठीक है ना। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Till then bye bye and take care.